9 जून को यूएसए में खेला जाना है साल 2024 का सबसे बड़ा क्रिकेट मैच और इस मैच में आमना सामना होना है इंडिया और पाकिस्तान का। सबसे बड़ा मुकाबला और इस मुकाबले में क्या है हिंदुस्तान की ताकत, इस मुकाबले में क्या है पाकिस्तान की ताकत, इस मुकाबले में क्या है हिंदुस्तान की कमजोरी और इस मुकाबले में क्या है पाकिस्तान की कमजोरी, इस रिपोर्ट में आपको बताते हैं और समझाते हैं कि कौन कितने पानी में है और कौन कितने पानी में अभी से ही डूब चुका है। तो सबसे पहले बात करते हैं टीम इंडिया की ताकत। मुकाबला टी ट्वेंटी फॉर्मेट में खेला जा रहा है और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की नंबर वन टीम है इंडिया। सबसे बड़ा एडवांटेज कि आप टी ट्वेंटी की रैंकिंग में नंबर वन हो, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि नंबर वन हो तो नंबर वन ही हो। 2007 के बाद से कभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप नहीं जीता है, लेकिन हाल फिलहाल की रैंकिंग अच्छी है कि आप पीछे जो टी ट्वेंटी क्रिकेट है वो अच्छा खेलते आए हो। तो इंडियन टीम के पास एक सबसे बड़ा एडवांटेज यही है। आगे बढ़ते हैं, दो रेटिंग के साथ नंबर वन है या रेटिंग्स होते हैं और इसमें एक अच्छे मार्जिन के साथ आप नंबर वन बने हुए हैं, यानी कि आपने टी ट्वेंटी में पिछले कुछ समय से अच्छा क्रिकेट खेलते आए हो। टीम में युवाओं की भरमार, यह बहुत अच्छी चीज़ है कि इस बार आपने जो थोड़ा ध्यान दिया है कि टीम में युवा ज़्यादा है, चाहे यशस्वी जायसवाल हो चाहे आपके शिवम दुबे की हम बात करें, ये सभी युवा खिलाड़ी हैं। ऋषभ पंत भी टी ट्वेंटी में रहने वाले हैं, हालांकि वो ज़्यादा युवा नहीं है लेकिन वो युवा है। चाहे आप स्पिनर्स की बात करें, आपके तेज गेंदबाजों की बात करें, इस बार आपकी टीम में युवाओं का ठीक ठाक जो कॉम्बिनेशन है वह नजर आ रहा है। अनुभवी खिलाड़ी भी है। हमेशा कहा जाता है कि यूथ प्लस एक्सपीरियंस बहुत इंपॉर्टेंट होता है कहीं पर भी किसी भी फील्ड में, और इंडियन टीम के पास यूथ भी है यशस्वी जायसवाल के रूप में, अनुभवी खिलाड़ी भी हैं रोहित और विराट कोहली के रूप में। तो यह एक बहुत अच्छा और कॉम्बिनेशन है जो नजर आ रहा है। आगे बढ़ते हैं, विराट कोहली फॉर्म में है। आईपीएल में उन्होंने बहुत अच्छे रन बनाए, औसत अच्छा रहा, स्ट्राइक रेट अच्छा रहा और विराट कोहली का फॉर्म इंडियन टीम के लिए प्लस पॉइंट रहेगा। बुमराह का लय शानदार है, हालांकि यहाँ पर बुमराह का लय बड़ा शानदार रहा है। बुमराह ने इस पूरे आईपीएल में अच्छी गेंदबाजी की, मुंबई इंडियंस कुछ नहीं कर पाई, लेकिन बुमराह का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा। स्काई पंत करेंगे अटैक, ये बहुत अच्छी चीज़ है कि आपको मिडिल ऑर्डर में तीन और चार नंबर पर अगर विराट ओपन करते हैं तो तीन पर स्काई आएंगे, चार पर पंत आएंगे और दो ऐसे विस्फोटक बल्लेबाज हैं जो पहली गेंद से अटैक करते हैं। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में ऋषभ पंत की परफॉर्मेंस उस लिहाज से उतना शानदार नहीं है, लेकिन इस आईपीएल में उन्होंने बड़ा अच्छा क्रिकेट खेला है।
और हम चाहेंगे कि वो उस फॉर्म को आगे भी जारी रखें। और स्काई के बारे में तो बात ही क्या करना है, टी ट्वेंटी के तो किंग है, तो अपने आप वो अपना काम देख लेंगे। और यूएसए वेस्ट इंडीज में खेलने का अनुभव, इंडिया यूएस में भी खेल चुकी है, इंडिया वेस्ट इंडीज में भी खेल चुकी है और वहाँ जो विकेट्स होती हैं, कंडीशंस होती हैं, वो इंडियन टीम को पता है, जिसका अच्छा खासा फायदा इंडियन टीम को मिलेगा और यह अपने आप में एक बहुत बड़ी ताकत है। अब बात करते हैं पाकिस्तान की ताकत की। नसीम शाह की गेंदबाजी। नसीम शाह पिछले साल इंजर्ड रहे तो जितने भी मुकाबले पाकिस्तान ने खेले, फिर चाहे हम एशिया कप की बात करें चाहे वर्ल्ड कप की बात करें, वहां पाकिस्तान की गेंदबाजी स्ट्रगल करती नजर आई। लेकिन नसीम शाह की जो गेंदबाजी है वह एक एडवांटेज होगा पाकिस्तान के लिए T20 world cup में। और मोहम्मद रिजवान की बल्लेबाजी, मोहम्मद रिजवान को कहा जाता है कि वह एक ऐसे खिलाड़ी हैं अपने दम पर किसी भी मैच का रुख बदल सकते हैं और टी ट्वेंटी में एक नहीं कई बार आपको मैच जिताया। तो ऐसे में मोहम्मद रिजवान की बल्लेबाजी पाकिस्तान की सबसे बड़ी ताकत है। अब और पाकिस्तान की ताकत बताने के लिए मेरे पास कुछ है नहीं, तो अब आगे बढ़ते हैं टीम इंडिया की कमजोरी के लिए, क्योंकि पाकिस्तान की ताकत सिर्फ इतनी ही सीमित है, रिजवान और आपका नसीम शाह, बाकी खिलाड़ी सन्नाटा है। अब इंडियन टीम की कमजोरी पर आते हैं, फिर पाकिस्तान की कमजोरी के बारे में बात करेंगे। इंडिया की कमजोरी सबसे पहले रोहित शर्मा की फॉर्म। रोहित शर्मा की फॉर्म टी ट्वेंटी में हमेशा एक सवालों के घेरे में रहती है। पिछले दो तीन वर्ल्ड कप उनके बहुत अच्छे नहीं गए एज अ बैट्समैन और आईपीएल में भी उनके रन नहीं है। पिछले तीन चार सालों में इस बार 400 रन जरूर आए, लेकिन मुंबई इंडियंस ने कहाँ खत्म किया हमें पता है। जिस मैच में 100 आया मुंबई हार रही, 50 आया मुंबई हार रही, तो रोहित के फॉर्म में कंसर्न है। Out of form Hardik Pandya भी इस समय आउट ऑफ फॉर्म में है। उनका तो मतलब इस समय चाहे मैदान की बात कर ले, वहां पर परफॉर्मेंस खराब चल रहा है और जो पर्सनल लाइफ में उनका जो एक रिलेशन है उसके बारे में लगातार खबरें चल रही हैं, तो आई थिंक वो भी उनके लिए बड़ा कंसर्न होगा। स्पिनर्स की लय ठीक ठाक है, स्पिनर्स की भी लय ठीक ठाक है, कोई बहुत आउटस्टैंडिंग नहीं है। जडेजा के ऊपर भी सवाल रहते हैं, अक्षर पटेल के ऊपर भी सवाल रहते हैं। यजुवेंद्र की जगह कुलदीप यादव हैं जिनकी गेंदबाजी और विकेट समझ आते हैं। और ऐसे में टीम इंडिया की कमजोरी थोड़ी स्पिन गेंदबाजी भी है। तेज गेंदबाजी में बुमराह, यह सबसे बड़ा कंसर्न है इंडियन टीम के लिए कि आपके पास तीन तेज गेंदबाज हैं और आपके जसप्रीत बुमराह हैं और आपके अर्शदीप सिंह हैं, तो तीसरे मोहम्मद सिराज हैं। और ऐसे में आपकी जो ताकत है वह जसप्रीत बुमराह है और वही आपकी कमजोरी भी। उनके बाद कोई आपके पास इस तरह का गेंदबाज नहीं है, तो यह मेरे हिसाब से इंडियन टीम के लिए सबसे बड़ा कंसर्न हो सकता है। जो एक और गेंदबाज है, तेज गेंदबाज हार्दिक पांड्या।
वो भी आउट ऑफ फॉर्म में है। अब पाकिस्तान की कमजोरी, सबसे पहला नाम बाबर आजम। बाबर आजम साहब, इनको पिछले साल मतलब देख लिया हमने किस तरह टी ट्वेंटी एशिया कप में पाकिस्तान की लुटिया डुबो दी। उसके बाद वर्ल्ड कप में परफॉर्मेंस खराब रहा और फिर भाई ने चौड़े होकर रिजाइन कर दिया कि अब मैं कप्तानी नहीं करूंगा। इसके बाद फिर इनको कप्तान बना दिया गया। इंग्लैंड में गए, वहां पे फ्लॉप। इससे पहले आयरलैंड में खेल रहे थे सीरीज, वहां पर भी इनका परफॉर्मेंस खराब रहा। बैट्समैन के तौर पर फ्लॉप रहे, कप्तान के तौर पर टॉप रहे। मतलब पाकिस्तान क्रिकेट में अगर सबसे कुछ बुरी चीज है तो वो है बाबर आजम। और लोग इनको हिंदुस्तान में कहते हैं विराट कोहली से बड़ा बल्लेबाज है। अरे मुंह धोकर आओ भाई, कंपेयर करते हुए विराट और बाबर के वो थोड़ी सी शर्म हो तो थोड़ा सा चुल्लू भर पानी लेना। ये जो बाबर की तारीफें करते रहते हो, कौन है ये बाबर भाई? क्या किया इसने जिम्बाब्वे के खिलाफ रन बनाया? वो तो हमारे ऑफिस में जो स्पोर्ट्स टीम में अपूर्व अंकित है वो भी बना देंगे जिस तरह से बाबर रन बनाते हैं। तो ऐसे में सबसे बड़ी कमजोरी यह आदमी है पाकिस्तान की बाबर आजम। आगे बढ़ते हैं शाहीन अफरीदी, इनको कहा जाता है वसीम अकरम है, लेकिन यह ऐसे वसीम अकरम है जो वसीम साहब विकेट लेने वाले वसीम अकरम थे, यह खाने वाले वसीम अकरम है। बहुत पिटाई होती है। बस वो एक मैच में इंडिया के खिलाफ इन्होंने विकेट ले लिया, इसके बाद ऐसा हुआ भाई शाहीन शाह अफरीदी भाई को शाहीन शाह अफरीदी नहीं है, खत्म है मामला एशिया का। मैं देख लिया वर्ल्ड कप में देख लिया कितनी भाई को मार पड़ी। कप्तान बने वर्ल्ड कप के बाद अपने ससुर साहब शाहिद अफरीदी की अप्रोच लगाई, कप्तान बन गए। आज देख बेचारे ना तीन में ना तेरह में कप्तानी भी की गई, परफॉर्म भी खराब है। हारिस राउफ इनको डेढ़ साल पहले विराट कोहली ने जो दो मारे ना, उससे पहले तक ये बड़े गेंदबाज थे, मतलब ठीक ठाक परफॉर्म कर रहे थे, लेकिन वो दो खाने के बाद इनका जो करियर है वो ऑलमोस्ट ओवर हो चुका है। क्रिकेट खेलते नहीं हैं, खेलते भी हैं तो इंजर्ड रहते हैं, ज्यादा मैदान पर भी नजर नहीं आते हैं। तब से लेकर अब तक हारिस रऊफ गायब हो चुके हैं, एकदम खत्म हो चुके। उससे पहले तक वो रमीज राजा ने कहा था कि कोई ऐसा माई का लाल नहीं है जो तुम डेढ़ सौ पर गेंद फेंको और शॉट मारकर दिखा दिए। विराट कोहली ने डेढ़ सौ पर दो मार के दिखा दिए, इसलिए बड़ बोले हैं। पाकिस्तान वाले कुछ भी बोलते हैं, उसका करियर खत्म करवा दिया। आर एस रऊफ का रमीज राजा ने बोल बोल कर, तो ये एक सबसे बड़ी कमजोरी और अनफिट भी है। इस वर्ल्ड कप से पहले आजम खान, अगर यह कोई रेसलिंग कंपटीशन होता तो मैं कहता आजम खान एक राइट चॉइस है, लेकिन यह क्रिकेट का मैच है और यहाँ पर डेढ़ सौ किलो का बैट्समैन I don't think उसको खेलना चाहिए। अब यह भी भर्ती घोटाले के तहत कह लो, अप्रोच के तहत कह लो, पाकिस्तान टीम में आ गए हैं।
इनका वजन हम सबको पता है, यह फील्डिंग भी नहीं कर कीपिंग करते हैं, लेकिन कीपिंग में कितने फ्लेक्सिबल हैं सबने देखा हुआ है। एक दो आके मार लेते हैं और बच्चों को हरा देते हैं। और पाकिस्तान ने ले लिया अप्रोच प्लेयर है, तो भाई ठीक है, अप्रोच से जब कप्तान ही अप्रोच है तो पूरी टीम अप्रोच रहेगी ना। इमाद वसीम या बाबर के सबसे बड़े दुश्मन हैं। पिछले एक दो साल से जब से इन्होंने रिटायरमेंट लिया था, भर भर की गालियां दे रहे थे बाबर आजम को। रिटायरमेंट लिया था या नहीं भी लिया था ये अभी कंफर्म नहीं है। पाकिस्तान में तो कभी भी कुछ भी हो सकता है। पिछले एक दो साल से बाबर इनको सिलेक्ट नहीं कर रहे थे, भर भर के मतलब पूरी तरह से गालियां बक रहे थे। वर्ल्ड कप में इन्होंने क्या किया या उसके बाद से जितनी सीरीज खेली उन्होंने क्या किया, बाबर के चमचे हैं इसलिए टीम में जगह मिली है। बाबर भैया बाबर भैया करते रहते हैं तो बाबर इनको ले लेते हैं। वे खुद भर्ती घोटाले के तहत आए हैं तो अपने चमचे भी साथ लाए हैं। एक और शादाब खान साहब, तो यह थी मतलब पाकिस्तान इंडिया की ताकत और कमजोरी, मतलब हिंदुस्तान की हमें ताकत नजर आई और कुछ कमजोरियां नजर आई, और पाकिस्तान की हमें कमजोरियां ज्यादा नजर आई और ताकत दो ही नजर आई। और पाकिस्तान क्रिकेट मतलब एक दो साल पहले हम कहते हैं कि थोड़ा राइट ट्रैक पर आ रहा था, लेकिन आज फिर पाकिस्तान क्रिकेट वहीं चला गया है जहां पिछले पाँच छः साल पहले था, जिसमें कंफर्म होता है कि इंडिया और पाकिस्तान अगर मैदान पर भिड़ेंगे तो, तो मैच से पहले तो लोग हंस रहे होंगे, लेकिन जब मैच खत्म होगा तो रोकर ही वापस जाएंगे। और विराट कोहली यहाँ पर भी हंस रहे हैं और मैच खत्म होने के बाद भी हंसते हैं। तो इंडिया पाकिस्तान की ताकत और कमजोरियां हमने आपको बताई। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों तक ये जानकारी पहुंच पाए कि इंडिया और पाकिस्तान की इस मुकाबले में क्या ताकत है और क्या कमजोरी है।